हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। फ्रेंड्स देखिए, इस वीडियो में जो हम देखने वाले हैं ये देखेंगे कि बीएड फर्स्ट ईयर और बीटीसी फर्स्ट सेमेस्टर के जितने भी कैंडिडेट हैं, क्या यूपी टेट का एग्जाम अपीयरिंग में दे सकते हैं या नहीं दे सकते। देखिए इसको देखिए क्लियर करने के लिए हम दो न्यूज़ देखेंगे, एक तो नोटिफिकेशन जो आया है और दूसरी जो न्यूज़ है देखिए वो थी न्यूज़पेपर। देखिए उसमें जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया था उन दोनों को देखेंगे और ये जो है क्लियर होगा इसमें। तो देखिए जैसे आप तैयारी करें बिल्कुल आप ऐसे करते रहे, बिल्कुल भी ये मत सोचे कि क्या होगा या नहीं होगा। देखिए देखिए अगर न्यूज़पेपर देखा जाए तो देखिए इसमें जो न्यूज़ आई थी, देखिए इसमें साफ साफ लिखा था इसमें, देखिए इस बार डीएलएड बीएड प्रथम सेमेस्टर वाले भी देंगे टीटी, यानी कि अगर आप बीएड फर्स्ट ईयर में आपने जो है अभी एडमिशन लिया है या बीटीसी में अभी आपने एडमिशन लिया है, आप किसी भी सेमेस्टर में हो तो आप जो है ये अब की बार भर सकते हैं। अब इसमें आगे देखते हैं, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है इसमें, आप भी इसको देखिए पढ़िए। इसमें अक्टूबर में जो है प्रस्तावित, देखिए अक्टूबर देखिए ये लेट हो चुका है इसमें, लेकिन ये जो यहाँ पे लिखा है ये तो ये साफ लिखा है। देखिए देखिए इसमें जो है उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपीटीटी में इस बार डीएलएड और बीएड प्रथम सेमेस्टर वाले प्रशिक्षु भी जो है इसमें सम्मिलित होंगे। परसुइंग या अपीयरिंग मामले में सुप्रीम कोर्ट के जो है 16 जुलाई के आदेश ने इन प्रशिक्षुओं के परीक्षा में शामिल होने का जो है रास्ता साफ कर दिया। इसके लिए जो है परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय एलनगंज को नियम में संशोधन करना होगा। देखिए इसके आगे देखिए क्या लिखा है, सुप्रीम कोर्ट ने माना कि परसुइंग शब्द का जो अर्थ है एक व्यक्ति जो शिक्षक प्रशिक्षण कोर्स में एडमिशन ले चुका है अर्थात प्रशिक्षणरत है, परीक्षा परिणाम की घोषणा जो है इसमें परीक्षा में भाग लेना या फॉर्म भरने की अंतिम तिथि आदि टीटी में भाग लेने की जो है मानदंड नहीं हो सकते। इसीलिए इसके आगे जो लिखा है देखिए इसमें, इसीलिए एक उम्मीदवार जो शिक्षण शिक्षक प्रशिक्षण कोर्स कर रहा है इसमें टीटी में बैठने के लिए जो है पात्र होगा। इसके बाद देखिए हाईकोर्ट की डबल बेंच में जो है 30 मई 2018 को आदेश में माना था कि टीटी का जो परिणाम है घोषित होने से पहले टीचर ट्रेनिंग डीएलएड या बीएड का परिणाम आ जाना चाहिए। लेकिन इसमें अब यहाँ पे आगे देखिए इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ राइडर उचित नहीं माना। देखिए तो इसमें लिहाजा टीटी की गाइडलाइन में डीएलएड या बीएड आदि शिक्षक प्रशिक्षण कोर्स की अंतिम वर्ष की बाध्यता केंद्र व राज्य सरकार को जो है वो हटानी होगी। इसमें देखिए साफ साफ इसमें लिखा है यहाँ पे। इसके बाद अगर देखा जाए यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन जो है इसमें देखिए आगे लिखा है इसमें दो वर्ष से डीएलएड बीटीसी के अंतिम वर्ष में शामिल होने वाले जो है उत्तीर्ण इसमें अथवा इसमें। इसके बाद देखिए यहाँ पे भी आगे इसमें ये लिखा है देखिए शिक्षा मित्रों का द्विवर्षीय बीटीसी के अंतिम वर्ष में शामिल होने वाले या उत्तीर्ण। इसके बाद देखिए यहाँ पे अंतिम वर्ष, देखिए यहाँ पे जो है सभी जगह यही लिखा है। देखिए अंतिम जो वर्ष वाले हैं वही यहाँ पे जो है इसके लिए योग्य है। अब देखिए इसमें जो है कुछ भी चेंजिंग जो है हो सकता है कि आपका देखिए एक नवंबर से जैसे ही स्टार्ट होगा ये कि आपका जो है ये फॉर्म अप्लाई हो जाए, लेकिन आप बिल्कुल तैयारी करते रहे, बिल्कुल भी अपनी तैयारी को ना रोके। देखिए इसमें देखिए यहाँ पे भी जो है इसमें 50 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक व प्रस्नातक व एनसीटी से मान्यता प्राप्त संस्था से शिक्षा शास्त्र में स्नातक या बीएड, इसमें जो है बीएड अंतिम वर्ष में शामिल होने वाले अथवा देखिए शामिल होने वाले या उत्तीर्ण, यानी कि आप देखिए आपका फर्स्ट ईयर जो है वो क्लियर हो चुका हो, ये जो है आप सेकंड ईयर में हो चुके हैं, या आपका देखिए बीएड कंप्लीट हो गया तो आप इसके लिए योग्य है। देखिए इसमें यहाँ पे लिखा है, लेकिन अगर देखा जाए जो न्यूज़पेपर में दिया था सुप्रीम कोर्ट का उसके अकॉर्डिंग आप जो है ये फॉर्म डाल सकते हैं, लेकिन इसमें कुछ भी चेंजिंग हो सकता है। देखिए इसमें ये जो सभी डाउट्स है ये क्लियर हो जाएंगे एक नंबर को जैसे ही फॉर्म भरना स्टार्ट होगा।